असलाम लीकुम स्टूडेंट्स हम लोगोने चेप्टर नमबर 3 जो है वो कंप्लीट के लिया है और आज हम लोग करेंगे चेप्टर नमबर 4 लेसन नमबर 4 और यह एक पॉम है Rain in Summer ठीक है तो आज हम पॉम पढ़ेंगे पॉम बिसिकली जिसमें एक पॉइट जो है ठीक है एक शाय अपनी feeling को express करता है ठीक है different way में हर एक पॉइट का अपना style होता है वो different जो literary devices होती है उनको use करके अपनी feelings अपनी thoughts जो है वो दूसरों के साथ share करता है अब literary devices क्या होती है literary devices यहनी कि alliteration होती है metaphor है simply है यानि हम किसी चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के साथ relate करके जब कोई एक expression बनाते हैं तो इन चीज़ों को literary devices कहते हैं जैसे कि अगर हम बात करें simply की तो हम कहते हैं as clever as fox जैसे हम लोग तश्पी दे रहे हैं ना कि कोई इनसान जो है वो clever है चलाक है जैसे कि लूम्री चराक होती है ठीक है तो ये इन चीज़ों को literary devices को use करते हुए एक poet जो है वो अपनी feelings हमारे साथ share करता है और ये poem जो है वो लिखी है H.W. Longfellow ने ठीक है ये poet का नाम है सो start करते हैं अपनी poem rain in summer How beautiful is the rain जो बारिश है वो कितनी खुबसूरत है Rain in summer यानि के जो गर्मियों की बारिश है उसके बारे में हमें poet बताएगा कि वो गर्मियों की बारिश को कैसे देखता है वो गर्मियों की बारिश जो है उसके बारे में क्या राय रखता है How beautiful is the rain ये जो बारिश है वो कितनी खुबसूरत है गर्मी और गर्दो गुबार के बाद ठीक है डस्ट कहते है गर्दो गुबार यानि ये जो मट्टी बगरा होती है धूल होती है इन दे बोर्ड एन फॉई स्ट्रीट वसी और आग बरसाती गलियों में इन दे नेरो लेन और इसके साथ तंग गलियों में बारिश कितनी खुबसूरत है अब इस टांसा में देखें कि पोईट जो है वो क्या कह रहा है कि बारिश कितनी खुबसूरत है जब बारिश होती है बहुत गर्मी होती है जब बहुत डस्ट हो जाती है उसके बाद जब बारिश होती है तो वो कितनी खुबसूरत लगती है और बारिश जो है वो हर जगा बरसती है बहुत बड़ी खुली वसी जो है वो गलियां हो ठीके जहां पर बहुत जादा सूरज की तपश पहुंचती हो या फिर तंग गलियां हो बारिश हर जगा है